दोस्तों आपको मैं एग्जांपल में एक चीज़ दिखा देता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पर अपने नंबर पे कॉल करता हूँ और यहाँ पे Call Ended लिख दिया। बार बार दोस्तों ऐसे लिखेगा, अगर मैं किसी रैंडम नंबर पे भी यहाँ पे कॉल करता हूँ तो आप लोग देख सकते हो Call Ended यहाँ पर लिख दे रहा है। बार बार दोस्तों मैं किसी भी नंबर पे कॉल करूंगा, कितना बार भी करूंगा, Call Ended लिख देगा, क्योंकि दोस्तों हमारे मोबाइल में कुछ problem आ चुकी है जिसकी वजह से हम किसी को कॉल नहीं कर पा रहे हैं। दोस्तों अगर आपके भी मोबाइल में यही problem आ रही है सेम टू सेम, तो दोस्तों आप उसे कैसे ठीक कर सकते हो। कोई भी अलग से आपको एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करना है, ना ही आपको दुकान पर देकर के अपने मोबाइल को रिपेयर करवाना है। दोस्तों आपको बस अपने मोबाइल में कुछ सेटिंग्स करनी होगी जो कि मैं आज आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों आप हमारे इस वीडियो के साथ बने रहो बिना स्किप किए हुए। दोस्तों हम डायरेक्ट चलते हैं अपने सारे सेटिंग्स की तरफ। तो दोस्तों आपको मैं सब सेटिंग्स बता दूं, उससे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। उसके बगल में आपको बेल आइकन का भी ऑप्शन दिखेगा, तो बेल आइकन दबा करके आपको वीडियो के नीचे में एक लाइक का भी ऑप्शन दिखेगा, तो वीडियो को लाइक करने के बाद आपको बगल में एक शेयर का भी ऑप्शन दिखेगा, तो आप अपने सारे दोस्तों को शेयर कर दो फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम पर। उसके बाद दोस्तों नीचे कमेंट सेक्शन में एक अच्छा सा कमेंट भी कर दो, जैसे कि आप अपना नाम लिख सकते हो ताकि मैं जान सकूँ कि आप लोग हमारे इस वीडियो को देखे हो। दोस्तों अब हम चलते हैं अपने सारे सेटिंग्स की तरफ। तो हेलो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि हमारे मोबाइल से कभी भी किसी भी नंबर पे कॉल नहीं हो पा रहा, आप लोग देख सकते हो। पर दोस्तों इसके साथ मैं आपको एक, एक और चीज दिखा देता हूँ। अगर मैं अपना यूट्यूब चलाऊं या फिर मैं अगर अपना इंटरनेट चलाऊं तो दोस्तों आप लोग देखोगे क्लियर कि हम अपने मोबाइल में अपना इंटरनेट चला पा रहे हैं। दोस्तों आप लोग ऊपर में स्पीड भी देख रहे हो और यहाँ पर पूरा लोड भी ले रहा है। मतलब कि आप लोग समझ लो टोटल कि हम अपने मोबाइल में नेट चला पा रहे हैं, पर दोस्तों हमारे मोबाइल से किसी को भी कॉल नहीं हो पा रहा है। तो दोस्तों आपको क्या सेटिंग्स करनी होगी अपने मोबाइल में, टोटल मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो अब हम चलते हैं अपने सेटिंग्स की तरफ। तो दोस्तों आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन कर लेनी होगी। आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह से आपके मोबाइल का सेटिंग्स ओपन हो जाएगा। तो आपको ऊपर में ही दिखेगा एक option SIM card and mobile network. दोस्तों आपको इसके अंदर आ जाना होगा। इसके अंदर आप आओगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऊपर में, यहाँ पे आपको सिम सेलेक्ट करने का ऑप्शन। दोस्तों आपको आप जो भी सिम में आपको problem हो रहा है आप सिंपली वो सिम पर जाओ, क्योंकि दोस्तों ये आपका पर्सनल सिम पे problem आता है। अगर सिम वन में आपको problem है तो सिम टू में सेम टू सेम यही problem नहीं होगा। अगर दोनों में आ रहा है तो दोनों में भी आपको सेम सेटिंग्स करनी होगी। दोस्तों आपको क्या कर लेनी होगी आपको मैं बता देता हूँ। सबसे ऊपर में आप देखोगे यहाँ पर एक्सिस पॉइंट नेम का आपको ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको इसके अंदर आना है और इसके अंदर आप आओगे तो यहाँ पे आपको नीचे में रीसेट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको सिंपली रीसेट पे जाना है और यहाँ पे आपको अपने एपीएन को रीसेट कर देना होगा, क्योंकि दोस्तों बहुत से केस में एपीएन की वजह से भी कॉल डायरेक्ट नहीं लग पाता है। उसके बाद दोस्तों जैसे ही ये रीसेट हो जाएगा, कुछ टाइम लगाएगा, उसके बाद आपके मोबाइल का एपीएन रीसेट हो जाएगा। फिर दोस्तों आपको बैक आ जाना होगा। बैक आओगे तो दोस्तों आपको यहाँ पे दिखेगा नेटवर्क प्रेफरेंस टाइप। दोस्तों आपको इसमें चेक कर लेना होगा, जो बहुत ही जरूरी है। यहाँ पे आपका एल टी सेलेक्ट है, थ्री जी सेलेक्ट है, टू जी सेलेक्ट है या फिर फाइव जी का ऑप्शन है, तो आपके मोबाइल में फाइव जी सेलेक्ट है या नहीं। तो दोस्तों फाइव जी का ऑप्शन है तो आप उसे फाइव जी पर सेट कर दो। अगर फाइव जी का नहीं है तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे एल टी जो ऑप्शन है, दोस्तों आपको सिंपली इस एल टी का ऑप्शन पे जाकर के आपको इसे सेट कर देना होगा। दोस्तों उसके बाद आपको क्या कर लेना होगा, आपको यहाँ पे देखोगे मोबाइल नेटवर्क। दोस्तों मोबाइल नेटवर्क के अंदर आओगे तो यहाँ पे आपको मैनुअली नहीं होना चाहिए, आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक सेलेक्ट होना चाहिए, जो कि मेरा पहले से है, आप लोग चेक कर लो। दोस्तों उसके बाद आपको क्या कर लेना होगा, आप नीचे में देखोगे यूज VoLTE। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग्स यही है। अगर आपके मोबाइल में वोल्ट सेटिंग ये जो बंद है तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे ऊपर में देखोगे अभी कि यहाँ पे वोल्ट नहीं लिखा हुआ है। जैसे मैंने यहाँ पे ऑन किया, यहाँ पे वोल्ट लिख दिया है। मैं अगर इसे वो इसको बंद करता हूँ तो ऊपर से आप लोग देख सकते हो हट गया। फिर मैं इसे चालू करता हूँ तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो ये चालू हो गया। दोस्तों ये इस तरह से आप लोग ये सेटिंग्स को कर सकते हो अपने मोबाइल में। दोस्तों जैसे आप ये जो वोल्ट को एक्टिव करोगे तो आपके मोबाइल से कॉल लगना शुरू हो जाएगा। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर 198 पर आपको कॉल लगा करके दिखा देता हूँ। एग्जाम्पल दोस्तों मैंने यहाँ पर 198 कॉल लगा दिया, क्योंकि दोस्तों आप लोग देख सकते हो कॉल यहाँ पे लग चुका है। आप लोग देख सकते हो ये कॉल यहाँ पर लग चुका है। दोस्तों I hope आपको हमारा ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा, तो आप हमारे इस वीडियो को जरूर लाइक कर दो, अपने सारे दोस्तों को शेयर करो, कमेंट सेक्शन में जरूर बताओ कि आपका ये वीडियो कैसा लगा।